आप देख सकते हैं ये एक ट्रेडिंग वेबसाइट है। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे पेड वेबसाइट है जहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन कर सकते हैं, कोई अपना कोर्स आके सेल कर सकता है। यहाँ पे पूरा चैप्टर है, अलग-अलग चैप्टर ऐड किए गए हैं। इस तरह का अगर आपको ट्रेडिंग वेबसाइट बनाना है जहाँ पे आप कोर्स सेल कर सकें तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, इसमें आपको step By step प्रोसेस देखने को मिलेगा। किसी भी तरह के Trading Course Website बनाने के लिए सबसे ज़रूरी दो चीज़ें होती हैं, एक डोमेन नेम और प्लस एक होता है Hosting. तो अगर आप दोनों को अलग-अलग चाहें तो ख़रीद सकते हैं, बट आपके लिए एक बड़ा ऑफ़र है अगर आप होस्टिंगर से परचेज़ करते हैं अपने Hosting को। और यहाँ पे आपको बताया गया है कि कैसे होस्टिंगर से आप पूरा अपना LMS system setup कर सकते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं Hosting सेटअप करते हैं कैसे करते हैं। Then
यहाँ पे मैं सिंपल होस्टिंगर का बता देता हूँ कैसे सेटअप करना है। अगर आपको सेटअप करने नहीं आता तो कमेंट में बता देना, सेटअप में हेल्प मिल जाएगा।
और इसमें जो वर्डप्रेस के जो थ्री बेसिक प्लान है शेयर्ड Hosting के लिए, और उसको सेटअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं इस पे ऐड टू कार्ट करता हूँ, तो फिर आप जो है रेडी हो जाते हैं अपने प्लान सेलेक्ट करने के लिए। लाइक अगर आप जो है फोर ईयर का लेते हैं तो आपको फिफ्टी नाइन का ही केवल पड़ेगा। तो दूसरा बेनिफिट सबसे अच्छा जो मुझे लगता है, इसमें तीस दिन का जो है मनी बैक गारंटी मिलता है। यानी अगर आपको Hosting नहीं पसंद है, नहीं समझ में आ रहा है कि आपके जो है आपके लाइक आप जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो उसके हिसाब से सही है, तो then आप तुरंत उसे जो है रिफ़ंड के लिए डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही ईजी है, आपके पास ऑप्शंस हैं कई सारे, आप सेलेक्ट कर सकते हो उसके हिसाब से Hosting, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा ये फीचर्स। इसके बाद आप यहाँ पे अगर चाहते हो like a secure website daily backup, तो आप पचपन रुपये पर मंथ देखिए डेली बैकअप भी ले सकते हो। और इसमें फीचर्स है कि आपका वीकली बैकअप होता रहेगा। तो यहाँ पे मैं इसे करने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पे लाइक चेकआउट नाउ पे दो सौ, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, इस पर ऐड करता हूँ और मुझे अपना ईमेल एड्रेस और नाम डाल के यहाँ पे अकाउंट बनाना होगा। अब यहाँ पे जो है पेमेंट करने के बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप बिटकॉइन से भी पेमेंट कर सकते हैं, आप यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं और आप पेटीएम से भी पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डिटेल ऐड करना होगा और आपको अपना पैन कार्ड, क्योंकि मैंने पेमेंट मोड सेलेक्ट कर लिया है पेटीएम, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे जाने के बाद आपको जो है एक नया पेज ओपन होगा। आपको इस पेज को कभी टच नहीं करना है जब तक आप पेमेंट का आपका सक्सेसफुल नहीं हो जाता। तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, आप बार कोड स्कैन करके पे कर सकते हैं। तो सबसे सिंपल ऑप्शन ये है कि आप अपना पेटीएम ओपन करें। तो यहाँ पे जैसे ही पे होता है, यहाँ पे पेमेंट होने के बाद आप तो पहले यहाँ पे सक्सेसफुली सेटअप हो गया। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट नाउ पे क्लिक करते हैं और फिर अपना जो है ये मेरा डोमेन है इसे सेलेक्ट करते हैं। अगर आपके पास कोई अलग डोमेन है देन आप उसे भी सेट कर सकते हैं। तो चूँकि जो यहाँ पे डोमेन होता है उसे सेट करना आसान होता है, जो आपके पास एक्सप्रेस पे डोमेन है। अगर एक्स्ट्रा डोमेन कहीं पड़ा होता है तो उसको सेटअप करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो फिलहाल मेरे पास ऐसे कोई अलग से डोमेन नहीं है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। फिर भी मैं अलग से डोमेन यहाँ पे सेटअप करके मैं दिखाता हूँ कि कैसे उसे सेटअप करते हैं और उसके लिए क्या करना होता है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, ये डोमेन मैंने ऐड कर दिया, राइट। अब ये डोमेन ऐड करने के बाद क्या होगा कि आपका ये डोमेन यहाँ पे सेलेक्ट हो गया और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा, माइग्रेट माई वेबसाइट या फिर बिल्ड ए नेटिव वेबसाइट। अब यहाँ पे माइग्रेट माई वेबसाइट मतलब क्या है कि आप कहीं और से चाहें तो माइग्रेट कर सकते हैं, लाइक डेटा उसका वर्डप्रेस सेटिंग सब चीज़ तो यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे बिल्ड ए नेटिव वेबसाइट मतलब आप जो है अपना खुद से जो है एक अपने हिसाब से वेबसाइट बना सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे वेबसाइट बिल्डर भी मिलता है, लेकिन यहाँ पे मैं करता हूँ skip and I want to start from scratch. तो यहाँ पे स्क्रैच से मैं जैसे करता हूँ और, और जो है सेटअप फिनिश। तो ये क्या है, मेरा जो है वेबसाइट सेटअप हो गया है और मेरी सारी चीज़ें सेटअप हो गई, इनिशियलाइज हो रहा है सेटअप। और इसका डैशबोर्ड जो है मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्वाइट ईजी डैशबोर्ड है जो कि होस्टिंगर का है और देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। वन क्लिक टू सेटअप जो वाला डैशबोर्ड है और साथ में आपको जो मैनेज वर्डप्रेस मिलता है, यानी जो लाइट वेट टेक्नोलॉजी है वर्डप्रेस की, जो चीज़ें हैं, जो फीचर्स हैं आपको देखने को मिलते हैं, वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे सेटअप होने देते हैं और देन जब ये रेडी हो जाएगा तो दोस्तों ये आपका वेबसाइट देखिए सेटअप होगा। ये हमें प्रीव्यू डोमेन मिला है। प्रीव्यू डोमेन इसलिए मिला है क्योंकि हमने क्या किया है, अभी तक इसको ऐड नहीं किया है कहीं पे, लाइक इसका नेम सर्वर अपडेट नहीं किया, तो हमें प्रीव्यू डोमेन मिल गया है। अब बात आती है वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करते हैं, सेटअप कैसे करते हैं। तो वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए आपको करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे एक होता है ऑटो जो है ऑटो इंस्टॉलर, सारी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आप ऑटो इंस्टॉलर वेबसाइट को ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास कस्टम टूल किट है, लाइक वेबसाइट पहले से बना है, तो उसे इंपोर्ट भी कर सकते हैं और यहाँ पे सारी चीज़ें सेट कर सकते हैं। तो ऑटो इंस्टॉलर पे हम चलते हैं। ऑटो इंस्टॉलर पे क्या होते हैं, जो कि सी एम एस होते हैं सॉफ्टवेयर, वो आपको मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए वर्डप्रेस, ड्रुपल, जुमला या पी एच पी बी बी या ओपन कार्ड, ये सारे जो है आपको मिल जाते हैं। उसके बाद अदर जो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम की बात करें वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि आपको विकी भी बनाना है या फिर ई कॉमर्स साइट बनाना है या फिर आपको सिंपल ब्लॉग बनाना है या फिर किसी particular like P H P framework पे काम करना है, जैसे सिम्फोनी हो गया या पी एच पी फ्यूजर हो गया, लिजेंड वर्क हो गया, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप इसे एज ए कोडिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप कोडर हैं तो यहाँ पे वेबसाइट डेवलपमेंट करके भी लर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें वर्डप्रेस चाहिए तो वर्डप्रेस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हमारा डोमेन है, हम डोमेन सेलेक्ट करते हैं एच टी पी एस और यहाँ पे वर्डप्रेस कुछ अगर सेट करना चाहें, इसको नहीं सेट करना है, आपको ध्यान रखना है, क्योंकि जब ये आप यहाँ पे डब्ल्यू पी या डब्ल्यू पी कुछ डायरेक्टरी सेट कर देते हैं तो ये क्या होता है, Hosting के बाद ये आपके डोमेन के बाद आने लगता है। तो यहाँ पे इसे ब्लैंक रखना है, आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर नेम जो आप सेट करना चाहें सेट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे मान लीजिए एडमिन दे देते हैं। पासवर्ड आपको एक सेट करना पड़ेगा, पासवर्ड आपको ध्यान देना है, पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो आप वेबसाइट टाइटल हम दे देते हैं, टेक हाफिज आपको मिल जाएगा। तो ये इंग्लिश है, बाकी बेसिक सेटअप हो चुके हैं, तो हम कर लेते हैं यहाँ पे इंस्टॉल। तो देखिए जस्ट क्लिक इंस्टॉल है, जो कि ईजी नहीं होता इंस्टॉल करना वर्डप्रेस। अगर आप चाहते हैं लाइक अगर किसी पर्टिकुलर वेबसाइट में, तो यहाँ पे आपको वो भी फंक्शनलिटी काफ़ी ईजी तरीके से मिल रहा है कि आप वर्डप्रेस बहुत आसानी के साथ इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट पर जो है वर्डप्रेस इंस्टॉल हो गया, हम इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे प्लगइन और सारी चीज़ें हैं, अगर इसे चाहें तो यहाँ पे आपको चेक भी कर सकते हैं अपने वेबसाइट को। देखिए वर्डप्रेस इंस्टॉल हो गया। सब डोमेन का रीजन मैं आपको पहले से बता रहा हूँ। सब डोमेन का रीजन ये है, नेम सर्वर जब तक अपडेट नहीं होगा तब तक आपका सब डोमेन ऐसे आता रहेगा। जो है अपना डोमेन पहले सेटअप करना पड़ेगा। डोमेन कैसे सेटअप करना है, अपने डोमेन के इशू सॉल्व करनी पड़ेगी। यानी जैसे कि मैंने आपको बताया था नेम सर्वर के बिना डोमेन का, तो हमें नेम सर्वर सेटअप करने के लिए कुछ भी नहीं करना है। ये नोटिफिकेशन दे देता है, आपको ढूंढना नहीं है कि आपका नेम सर्वर कहाँ है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपका नेम सर्वर होता है। तो यहाँ पे ये नेम सर्वर वन है, ये नेम सर्वर टू है, जिसे अपने डोमेन पे ऐड करना पड़ेगा। तो डोमेन मैनेजर में जाते हैं हम, यहाँ पे डीएनएस पे, डीएनएस पे जाने के बाद आपको जो है गोडैडी में देखिए यहाँ पे नेम सर्वर का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आपको नेम सर्वर जो है पहले से सेटअप भी मिलता है। तो अगर उसको आप चाहें तो यहाँ पे यहाँ पे आपको नेम सर्वर वन और नेम सर्वर इसी को नेम सर्वर यहाँ पे टू कर देना है, तो ये नेम सर्वर जो है आपका अपडेट हो जाएगा। बट दोस्तों मैं इसलिए इसे ऐड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं अभी नहीं चाहता डोमेन को वहाँ पे सेटअप करना है। इसको जो वाला फ्री वाला डोमेन लिया है मैं उसे सेटअप करना चाहता हूँ जो कि वहाँ से मिला है टेकेक्स। तो यहाँ पे मैं नेम सर्वर इसलिए यहाँ पे अपडेट नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसे नेम सर्वर अपडेट करेंगे देन आपका नेम सर्वर अपडेट हो जाएगा।
तो ये है हमारा वर्डप्रेस जो कि अभी आप देखेंगे बिल्कुल फ्रेश है, इस पर कोई भी कंटेंट नहीं है, बट हम इसको बिल्कुल वैसा ही डिज़ाइन करेंगे जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने दिखाया था और complete step by step process से आप भी समझ जाएंगे कि कैसे आप खुद से एक Trading Course Website बना सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चलेंगे अपने डैशबोर्ड का थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं। तो ये है हमारा वर्डप्रेस डैशबोर्ड। अगर आपको पता नहीं है वर्डप्रेस डैशबोर्ड में क्या-क्या एलिमेंट होते हैं तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप इसे चेकआउट करें और कंप्लीट आप वर्डप्रेस डैशबोर्ड के सभी फंक्शनैलिटी के बारे में सीख जाएंगे। अब यहाँ पे जाएंगे, हमें कुछ प्लगइन्स की ज़रूरत होगी जो कि हमें हेल्प करेंगे एक Trading Course Website बनाने के लिए। तो इसके लिए सबसे पहला जो रिक्वायरमेंट है, हम एक थीम डाउनलोड करेंगे जो कि बिल्कुल फ्री है। थीमियम वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे जो कि एक प्लगइन भी ऑफर करता है। और यहाँ पे हम कुछ इस तरह से थीम को डिज़ाइन करेंगे और जैसा कि आप स्टार्टिंग में देख चुके हैं। और यहाँ पे हम डाउनलोड नाउ पे क्लिक करते हैं या डाउनलोड फ्री पे क्लिक करते हैं तो ये हमारा थीम डाउनलोड हो गया है, राइट। अब हम आ जाएंगे प्लगइन सेक्शन में। प्लगइन में आने के बाद हमें कुछ प्लगइन्स इंस्टॉल करने हैं। तो सबसे पहला है Tutor LMS. सारे प्लगइन्स के नेम डिस्क्रिप्शन में हैं, आप वहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे प्लगइन्स के नेम मिल जाएंगे। इस प्लगइन को हमें इंस्टॉल करना है। हमें साथ में एक और प्लगइन इंस्टॉल करना है, आपको ध्यान रखना है। Tutor Mate, ये प्लगइन भी इंस्टॉल करना है और इसे इंस्टॉल कर लेंगे। अभी हमने एक्टिवेट नहीं किया है, इंस्टॉल प्लगइन में आएंगे, देखेंगे दो प्लगइन हमने इंस्टॉल किए हैं, इन दोनों को एक्टिवेट कर लेना है। वन बाई वन करके आप आराम से एक्टिवेट कर सकते हैं। अब हमने थीम जो डाउनलोड किया उस थीम को ऐड करना है, तो अपीयरेंस सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पे थीम का ऑप्शन मिलेगा। थीम में जाने के बाद यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट एक हमारा थीम लगा हुआ है, बट इसे हम कस्टमाइज उस लेवल तक नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए हम जाएंगे ऐड न्यू पे। ऐड न्यू पे बाद अपलोड थीम पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद चूज़ फाइल करेंगे और जो हमने थीम डाउनलोड किया है उसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एक एक्टिवेट नाम का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। अब हमारा जो थीम है वो एक्टिवेट हो चुका है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। अभी आप देखेंगे कोई भी कंटेंट थीम पे नहीं है, बिल्कुल फ्रेश थीम है और हमारे वर्डप्रेस में भी हमने कोई कंटेंट ऐड नहीं किया है। तो हम आ जाते हैं फिर से Tutor LMS plugin जो कि डैशबोर्ड के नीचे एकदम जस्ट होगा जैसे इंस्टॉल करेंगे, और टूल्स ऑप्शन पे आ जाते हैं। टूल्स पे आने के बाद सेटअप विजार्ड पे क्लिक करते हैं।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि मैंने बताया इंडिविजुअल, यानी अगर आप अपना खुद का कोर्स सेल करना चाहते हैं तो इंडिविजुअल बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं जैसे यूडमी और दूसरे वेबसाइट हैं जहाँ पे एक मार्केट प्लेस की तरह बिहेव करते हैं, यानी एक इंस्ट्रक्टर आके अपने कोर्स को सेल करता है और वहाँ से आपको कमीशन अर्न करने का मौका मिलता है, या फिर आप अपने कोर्सेज को भी वहाँ से सेल कर सकते हैं। तो इसके लिए हम मार्केट प्लेस सेलेक्ट करेंगे ताकि एक बेहतर डिज़ाइन आपको देखने को मिले और आप एक ट्रेडिंग जो कोर्स वाली वेबसाइट है उसे लॉन्च कर सकें, जो कि आज के समय में काफ़ी पॉपुलर सेगमेंट है। लोग ट्रेडिंग के बारे में सीखना चाहते हैं और एक ऐसा मार्केट प्लेस अगर आप बनाते हैं तो आपके लिए काफ़ी कमाल की बात होगी। तो यहाँ पे मार्केट प्लेस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखते हैं, जैसे कि इंस्ट्रक्टर प्रोफाइल, इसे ऑन रहने देना है, स्टूडेंट प्रोफाइल इसे भी ऑन रहने देना है, परमा लिंक हमें सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे हम ट्रेडिंग इंटर कर देते हैं जो कि हमारे लेसन का परमा लिंक होगा, और देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब शो इंस्ट्रक्टर बायो ऑन रहेगा, Q N A forum on रहेगा, ताकि जो स्टूडेंट है वो अपने इंस्ट्रक्टर के साथ इंटरेक्ट कर सकें और जो भी सवाल है वो पूछ सकें। कोर्सेज पर रो में हम तीन कोर्सेज को एक रो में रखेंगे और कोर्सेज पर पेज में हम एक पेज में बारह कोर्सेज को रखेंगे ताकि पेज ज़्यादा बड़ा ना दिखे और काफ़ी अच्छा डिजाइन दिखे जैसा कि आपको दिख रहा था। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देखेंगे न्यू साइन अप ऑन रहेगा ताकि जो नए लोग आ रहे हैं, यानी नए स्टूडेंट आ रहे हैं, नए इंस्ट्रक्टर आ रहे हैं, वो अपना अकाउंट बना सकें और अपनी कोर्स को अपलोड कर सकें, स्टूडेंट अपने कोर्स को परचेज कर सकें और अर्निंग का ऑप्शन इनेबल रहेगा। देन यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है, कैश चेकआउट, इसे बंद रहने दे क्योंकि अगर आप इसे इनेबल करते हैं तो विदाउट लॉगिन कोई यूजर कोर्स को बाय कर लेगा। तो इससे क्या होगा, एक सिस्टम है जो इको सिस्टम है उस तरह से फंक्शन नहीं करेगा। कुछ ऐसे यूजर होंगे जो कि आपके पेज पे नहीं है बट ऑलरेडी वो लोग कोर्सेज को बाय कर चुके हैं। यहाँ पे कमीशन डेट आप सेट करेंगे। जब मार्केट प्लेस, जैसे कि आप यूडमी पे अगर अकाउंट बनाते हैं तो जो भी कोर्स का प्राइस होता है उसका कुछ परसेंट यूडमी रखता है। ठीक इसी तरह आपकी वेबसाइट होगी जो कि कोई भी इंस्ट्रक्टर जो ट्रेनिंग का कोर्स यहाँ पे अपना पब्लिश करेगा, अगर वो सौ रुपये कमाता है तो वो अस्सी रुपये रखेगा, बीस रुपये आप प्लेटफॉर्म चार्ज लेंगे जो कि आप उसे प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे जो इंस्ट्रक्टर है उनके पेमेंट को विड्रॉल करने के लिए तीन तरीके दिए गए हैं। बैंक ट्रांसफ़र से विड्रॉल कर सकता है, ई चेक से विड्रॉल कर सकता है या पेपाल से। तो यहाँ पे आप तीनों सेलेक्ट कर लेते हैं और देन यहाँ पे सेट फिनिश सेटअप पे क्लिक कर देंगे। अब हमारे प्लगइन का बेसिक सेटअप जो है कंप्लीट हो चुका है। अब हम लॉन्च करने वाले हैं अपना पहला कोर्स। कोर्स लॉन्च करने के लिए यहाँ पे कोर्सेज ऑप्शन में जाना होगा। आप जब देखेंगे कोई भी कोर्स नहीं है तो यहाँ पे हम एक नया कोर्स क्रिएट करेंगे और इस कोर्स को क्रिएट करने के लिए हमें जस्ट न्यू टैब पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए ऐड टाइटल, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन, उसके बाद यहाँ पे नीचे पूरा कोर्स का सेटअप आ गया। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पे है कोर्स का सेटिंग, जहाँ पे आप नंबर ऑफ स्टूडेंट सेट कर सकते हैं कि लाइक कितने नंबर स्टूडेंट के लिए आप कोर्स लॉन्च कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे जीरो रखते हैं तो यानी ये इसका कोई लिमिट नहीं होगा, ईयर नंबर स्टूडेंट के लिए होगा।
जो कोर्स का है उसका लेवल क्या है, लाइक इंटरमीडिएट के लिए है, एक्सपर्ट के लिए है या फिर बिगिनर के लिए। तो सपोज यहाँ पे हम ऑल लेवल सेलेक्ट कर लेते हैं। देन पब्लिक कोर्स, इस ऑप्शन को ऑफ रहने दीजिए क्योंकि जैसे ही इनेबल करते हैं बिना एनरोल किए ही कोर्स को कोई एक्सेस कर सकता है। क्यू एन ए को ऑन कर दीजिए ताकि आप कोर्सेस में अपने स्टूडेंट के साथ इंटरेक्ट हो सके, राइट। और यहाँ पे कोर्स बिल्डर रहेगा जहाँ से आप कोर्स बनाएंगे। फिर एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो कि कोर्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है जब आप कोर्स लॉन्च करते हैं, ताकि स्टूडेंट को पता चले कि इस कोर्स में क्या-क्या चीज़ें ऑलरेडी आप प्रोवाइड कर रहे हो, राइट। और यहाँ पे हम सबसे पहले कोर्स क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हमने कुछ लिख लिया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे मैं डमी कंटेंट का यूज़ करूँगा। आप एक ट्रेडर हैं, आप अपना कोर्स लॉन्च करना चाहते हैं तो ऑलरेडी आपके पास कोर्स कंटेंट होंगे, उन्हें यहाँ पे पब्लिश करना है, उन्हें यहाँ पे इंटर करना है। तो जो भी यहाँ पे कंटेंट मैं यूज़ कर रहा हूँ एक डमी, जो भी यहाँ पे कंटेंट मैं यूज़ कर रहा हूँ एक डमी कंटेंट है, तो इसको एज it कोशिश करने की तो जो भी यहाँ पे कंटेंट मैं यूज़ कर रहा हूँ ये डमी कंटेंट है, यानी एक सैम्पल कंटेंट है। जब आप अपना रियल कोर्स लॉन्च करेंगे तो वो आपका कंटेंट होगा, राइट। तो यहाँ पे मैं ऐड टाइटल कर दूंगा। ये कोर्स का टाइटल होता है जो कि लोगों को दिखेगा कि क्या कोर्स है एक्चुअली। उसके बाद यहाँ पे अगर डिस्क्रिप्शन चाहे तो मैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। अगर आप ऐड नहीं करना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देन आ जाते हैं, हमने ये सेटअप कर लिया है, हम इसको हाइड कर देते हैं, ठीक है। अब आ जाएंगे कोर्स बिल्डर में। कोर्स बिल्डर में आप टॉपिक ऐड करते हो, लेसन ऐड करते हो, क्विज ऐड करते हो, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक जो हम क्रिएट करेंगे इंट्रोडक्शन का, राइट। जब कोर्स स्टार्ट होता है तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात होती है। तो यहाँ पे हमने इंट्रोडक्शन बना लिया टॉपिक। इसके अंदर एक लेसन ऐड कर देंगे कोर्स इंट्रोडक्शन, ताकि लोगों को पता चल जाए कि कोर्स में किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, राइट। तो यहाँ पे हम कोर्स इंट्रोडक्शन सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हम थोड़ा डिस्क्रिप्शन ऐड कर देंगे कि इंट्रोडक्शन में क्या-क्या चीज़ें हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे कंटेंट कॉपी करके इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप किसी तरह के कंटेंट बना सकते हैं, लाइक इसमें आप अगर आप टेबल चाहें टेबल ऐड कर सकते हैं, अगर आप बुलेट चाहें बुलेट ऐड कर सकते हैं, हेडिंग ऐड कर सकते हैं कंप्लीट। जैसे कि यहाँ पे फॉलो द इंट्रोडक्शन में करता हूँ और मैं इसको हेडिंग करना चाहता हूँ तो यहाँ से पैराग्राफ से जाऊँगा, इसे एच टू एच वन जो भी चाहूँ वो कर सकता हूँ, राइट। तो ये काफ़ी आसान है। देन एक आप सेलेक्ट करेंगे फीचर इमेज, ताकि लोगों को ऊपर से ये दिख जाए कि ये जो वीडियो है या कोर्स का कंटेंट है किस बारे में है। तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, तो हमारे पास एक इंट्रोडक्शन का इमेज है, तो मैं यहाँ पे ये इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ और देखिए ये हो गया। और देन हम इंट्रोडक्शन वीडियो ऐड कर देते हैं। वीडियो ऐड करने के लिए कई सारे सोर्सेस हैं, जैसे कि H T M L five video को आप ऐड कर सकते हैं, किसी एक्सटर्नल जो सोर्स यू आर एल का यूज़ करके ऐड कर सकते हैं, यूट्यूब से ऐड कर सकते हैं, वीमो से ऐड कर सकते हैं, कोई एम्बेड कंटेंट हो वहाँ से ऐड कर सकते हैं, और देन शॉर्ट कोड है तो वहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैं यूट्यूब सेलेक्ट करता हूँ। अगर आप वीमो सेलेक्ट करते हैं तो वीमो का यू आर एल आप ऐड करेंगे। अगर आप जो है एम्बेड का ऐड करते हैं, कहीं पे वीडियो है तो उसका कोड ऐड करेंगे। काफ़ी सिंपल है, इसमें कोई भी बड़ी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया और यहाँ पे मैंने इसको दो मिनट दे दिया है।
और अपडेट लेसन कर दिया है। तो ये हमारा इंट्रोडक्शन का जो पहला चैप्टर था वो रेडी हो चुका है। अब हम क्रिएट करेंगे एक नया टॉपिक, यानी ये इंट्रोडक्शन का टॉपिक हो गया यहाँ पे ख़त्म। अब हम नया टॉपिक ऐड करेंगे और इस टॉपिक का नाम होगा चैप्टर वन, राइट। तो चैप्टर वन में हम stock market बेसिक के बारे में जानकारी देने वाले हैं। ये जस्ट एक डमी कंटेंट है, आप जैसा अपना आपका चैप्टर होगा वो नाम यहाँ पे रहेगा, आप उसी हिसाब से नाम देंगे, उसी हिसाब से कोर्स को डिजाइन करेंगे, राइट। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं और देन हम लेसन ऐड करते हैं, लेसन वन। और यहाँ पे मैं जाता हूँ और फिर हमने यहाँ से उठा लिए एक कंटेंट, हमने डाल दिया यहाँ पे लेसन वन और हमने यहाँ से थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन इसमें ऐड कर दिया। ये सारी चीज़ें करने की ज़रूरत भी है, करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी कोर्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होता है, जैसे कि सपोज लेसन वन के बारे में जो इन्फॉर्मेशन आप इस डिस्क्रिप्शन में देंगे, स्टूडेंट उस चीज़ को देख लेंगे पहले, लाइक ट्रांसक्रिप्शन ऐड कर सकते हैं आप, कुछ पॉइंटर्स हैं तो उनको ऐड कर सकते हैं, राइट। और देन हम एक फीचर इमेज सेलेक्ट करेंगे। फीचर इमेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे वीडियो कंटेंट ऐड करेंगे। तो वीडियो कंटेंट के लिए हम यूट्यूब सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर हम अपना वीडियो ऐड कर देंगे। और फिर यहाँ पे 10 मिनट का हमारा ये पहला सेक्शन है, हम इसे अपडेट कर देंगे। तो हमारा पहला लेसन ऐड हो गया, राइट। तो दोस्तों इसी तरह से कई सारे लेसन ऐड होते हैं। तो फिर नेक्स्ट पे जाएंगे और हम नेक्स्ट लेसन भी ऐड कर देते हैं, जो कि काफ़ी आसानी से ऐड हो जाता है और हर कोई इसे चाहे तो आसानी से क्रिएट कर सकता है। Course Website बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको कोई सपोर्ट की ज़रूरत है तो नीचे पिन कमेंट में जो ईमेल दिया गया है उस पर आप मेल करेंगे तो आपको पूरा हेल्प मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री में, कोई चार्ज नहीं है। आपको किसी भी तरीके का जो LMS website बनाना है, यानी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम की वेबसाइट बनाना है, तो आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा, बट आपको थोड़ा सा हमें कॉर्पोरेट करना पड़ेगा। तो अब बस हमारे बस इस कंटेंट को आपको शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए और हम ऐसा कंटेंट बना रहे हैं ताकि किसी को दिक्कत ना हो, राइट। तो हमने दूसरा यहाँ पे लेसन ऐड कर दिया। इसी तरह हम तीसरा लेसन भी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे सैम्पल लेसन इंटर करते जाता हूँ ताकि लाइक जो लोगों को हो वो आपको समझ में आ ही गया होगा कैसे लेसन ऐड करते हैं, तो मुझे नहीं लगता दिक्कत होगा। और यहाँ पे हम इसको वीडियो सोर्स सेलेक्ट कर लेते हैं और वीडियो सोर्स सेलेक्ट करने के बाद हम वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं और टाइमिंग डाल देंगे 25 मिनट। और यहाँ पे एक अटैचमेंट ऐड कर देते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे कोर्सेज में अटैचमेंट होता है, पीडीएफ फाइल होती है जिससे आप डाउनलोड करते हैं, उसमें इन्फॉर्मेशन रहता है, जैसे केस स्टडी हो गया, कोई डेटा हो गया, तो उस तरह से आप अटैचमेंट भी ऐड कर सकते हो, राइट। अब ये हमारा सपोज ये हमारा चैप्टर खत्म हो गया। हम चाहते हैं इस चैप्टर को कंप्लीट करने वाले स्टूडेंट एक क्विज को कंप्लीट करें ताकि हम उनके नॉलेज को जान सकें कि उन्होंने कितना सीखा। तो यहाँ पे एक क्विज क्रिएट करेंगे। क्विज क्रिएट करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले क्विज का नाम दे देते हैं। ये सैंपल मैं बना रहा हूँ, आप जो भी क्विज क्रिएट करेंगे उस हिसाब से नाम दे सकते हैं। सपोज जैसे आपने क्विज नंबर वन इसका नाम दे दिया, राइट। और यहाँ पे सेव नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब देन हम क्विज का जो क्वेश्चन ऐड करेंगे, तो यहाँ पे मैं सैंपल क्वेश्चन ऐड कर देता हूँ। आप जो भी क्वेश्चन आस्क करेंगे यूजर से वो ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे तरीके हैं क्विज करने के लिए, जैसे ट्रू एंड फॉल्स हो गया, सिंगल चॉइस हो गया, मल्टीपल चॉइस हो गया, लाइक फिल द ब्लैंक हो गया, शॉर्ट आंसर हो गया, इमेज आंसरिंग हो गया, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे आप जो भी सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको इन्फॉर्मेशन देनी होगी। तो यहाँ पे मैं सिंगल चॉइस सेलेक्ट करता हूँ, आंसर रिक्वायर्ड कर देता हूँ और जो भी इस आंसर को कंप्लीट करेगा उसे एक पॉइंट मिलेंगे, राइट। अब यहाँ पे हम ऑप्शन ऐड करते हैं, चूँकि हमने सिंगल पॉइंट सेलेक्ट किया तो हमें तीन चार ऑप्शन देने होंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन वन मैं ऐड कर देता हूँ नाम करके, ऑप्शन वन हमने इसे ऐड कर दिया। फिर हम ऑप्शन टू ऐड करेंगे। जैसा कि आपने देखा होगा कि ऑप्शन वन टू थ्री फोर रहते हैं, उसमें से एक सही होता है, ठीक उसी तरह का ये है। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री हम ऐड कर देते हैं और फिर ऑप्शन फोर हम ऐड कर देंगे, राइट। ऑप्शन फोर हमने ऐड कर दिया है। अब एक चीज़ और इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब आप सारे ऑप्शन ऐड कर लेते हैं तो आपको एक राइट आंसर सेलेक्ट करना होता है जो कि होता है एग्जैक्टली, ताकि ये क्विज सिस्टम मैच कर सके कि जो यूजर हैं, जो स्टूडेंट है वो राइट आंसर कर रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पे जैसे हमारा मान लीजिए तीसरा आंसर सही है तो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया और देन ऐड क्वेश्चंस पे क्लिक कर दिया। अब क्या हो गया, हमारा क्विज रेडी हो गया। जैसे हम सेव एंड नेक्स्ट करेंगे हमारा क्विज जो है पब्लिश होने के लिए रेडी हो जाएगा। क्विज नंबर वन पब्लिश हो गया। ये मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ आपको, फिर कहेंगे तो फिर दिखा देंगे। देन हम नेक्स्ट टॉपिक ऐड करते हैं चैप्टर नंबर टू, राइट। तो चैप्टर नंबर टू हम ऐड करते हैं और यहाँ से हम इसको जाएंगे पेस्ट कर देंगे और ऐड टॉपिक करेंगे और देन इसके अंदर हम लेसन ऐड करेंगे, राइट। तो फिर से मैं यहाँ पे डालता हूँ सैम्पल वन और हम कुछ डिस्क्रिप्शन यहाँ पे डाल देते हैं और यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है जो है थंबनेल और फिर हम वीडियो सोर्स सेलेक्ट कर लेंगे और वीडियो सोर्स सेलेक्ट करने के बाद टाइमिंग टाइमिंग यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया। फिर हम चैप्टर टू इसी तरह ऐड कर देंगे, ठीक है। Chapter two sample one sample two कर देंगे, इसको पेस्ट कर देंगे और फिर हम एक सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं एक डमी कंटेंट ऐड कर रहा हूँ, यहाँ पे रियल कंटेंट आपको ऐड करना है, ठीक है। क्योंकि मैं बता रहा हूँ कैसे बनाते हैं तो हमारा प्रोसेस सिंपल सा आसान रहेगा, राइट। और इसी तरह से हम ऐड करते जाएंगे। चैप्टर थ्री हम ऐड कर देते हैं, ठीक है, पेस्ट कर देंगे और हम एक सेलेक्ट कर लेते हैं, हम वीडियो फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेते हैं।
तो सपोज इस तरह से हमारा कोर्स जो है रेडी हो जाता है बन के, राइट। इस तरह से आप अनलिमिटेड चैप्टर और लेसन ऐड कर सकते हैं। प्रोसेस सेम है, तो मुझे नहीं लगता कि अब बताने की ज़रूरत है, आप समझ गए होंगे। इस तरह से आप लाइक न्यू टॉपिक ऐड करेंगे, उसके अंदर चैप्टर ऐड करेंगे, राइट, ताकि लोगों को आसानी हो। अब आता है एडिशनल डेटा। एडिशनल डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि ये जो स्टूडेंट्स हैं इनरोल होने से पहले यही चीज़ें उनको दिखती हैं। तो समझिए कि यहाँ पे जो आपको बताना है कि कोर्स जो आप लॉन्च कर रहे हैं उसमें क्या स्टूडेंट लर्न करेंगे। तो जैसे आप बता दीजिए कि डिटेल कि इसमें ये चीज़ें सीखने वाले हैं, केस स्टडी है, ये सारी चीज़ें हैं, तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट को मिल जाएगा। देन आता है टारगेट ऑडियंस, मतलब ये कोर्स जो आपने बनाया है किस तरह के ऑडियंस के लिए है। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं बिगिनर एंड इंटरमीडिएट, राइट, इस तरह के लोग हैं। टोटल कोर्स कंटेंट कितने आवर्स का है, तो यहाँ पे तेईस आवर्स हम सेलेक्ट कर लेते हैं। डमी में टाइम सेलेक्ट कर रहा हूँ, जो भी आपका आवर हो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इंक्लूडिंग मटेरियल क्या क्या मिलेगा इसके अलावा, तो यहाँ पे जैसे मैं बोल देता हूँ कि premium premium F B group F B group का एक्सेस मिलेगा, Telegram ग्रुप का एक्सेस मिलेगा, लाइफ टाइम कोर्स एक्सेस मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे फ्री कोर्स मटेरियल्स रहेंगे, मटेरियल्स रहेंगे, राइट, इस तरह से। उसके बाद एडिशनल रिक्वायरमेंट में आप चाहें तो कुछ स्पेशल ऐड करना चाहें जो कि स्टूडेंट के लिए ज़रूरी है तो ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा कोर्स का रेडी हो गया। अब हम इसे थोड़ा सा फीचर इमेज ऐड कर देंगे, राइट। तो यहाँ पे हम एक फीचर इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं कोर्स के लिए, ताकि स्टूडेंट जो देखें उनको थोड़ा सा अच्छा लगे। और यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। और फिर ये हमारा कोर्स रेडी हो गया है। अब हम इसे पब्लिश कर देते हैं। यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करेंगे और देखेंगे कोर्स हमारा जो है पब्लिश हो गया। इस तरह से देखिए हमारा कोर्स दिखेगा। रेडी होने के बाद आप देख सकते हैं कितना यूनिक, कितना अच्छा दिख रहा है। यहाँ पे हमने जो लेवल सेट किया है कि तेईस और नौ मिनट का है, अभी अपडेट हुआ है, एडमिन ने बनाया है, मटेरियल इंक्लूडेड है, बिगिनर है। और आप देखेंगे कि क्या क्या लर्न करेंगे और आप देखेंगे सारे चैप्टर जो हमने ऐड किए हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। तो ये कंप्लीट कोर्स हो गया। लेकिन आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि अभी जो है कोर्स का डिज़ाइन थोड़ा सही नहीं है और यहाँ पे एक फ्री का ऑप्शन आ रहा है, यानी अभी इसे कोई भी फ्री में एक्सेस कर सकता है। चूँकि आप ट्रेडर हैं तो आप अपने कोर्स को पेड में बेचेंगे, तो पेड कोर्स सेटअप कैसे करना है ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप फ्री में देना चाहते हैं तो इतना आपके लिए कंप्लीट है, आप नेक्स्ट स्टेप पे यानी डिजाइनिंग स्टेप पे जा सकते हैं। बट अगर आप पेड कोर्स लॉन्च कर रहे हैं तो इसके लिए आपको थोड़ा और सेटअप करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों फिर से हम जाएंगे अपने डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में जाने के बाद प्लगइन ऑप्शन में जाएंगे।
Plugins में जाने के बाद हम यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और हम एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे Woocommerce. तो ये प्लगइन है जो कि हमें पेमेंट गेटवे यानी एक मोनेटाइजेशन इंजन है कह लीजिए। तो यहाँ पे हम इसे इंस्टॉल कर देते हैं। थोड़ा टाइम लगता है Woocommerce इंस्टॉल होने में, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो अगर आपको इसी तरह की कोई भी वेबसाइट बनवानी है तो स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिख रहा है ना, इस पर आप कॉल करिए और आप इस तरह के वेबसाइट बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में, बिना कोई चार्ज के। हमारा जो है Woocommerce एक्टिवेट हो गया। अब इसे हम चूँकि पेड जाएंगे तो हमें Woocommerce सेटिंग करना है, लेकिन इससे पहले हमें एक छोटा सा सेटिंग करना है अपने Tutor LMS में। तो इसके लिए आना है यहाँ पे और यहाँ पे सेटिंग हमें Tutor LMS में आना है और सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद जैसा मैंने बताया था एक मोनेटाइजेशन का ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे आप जाएंगे मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे देखेंगे अभी तक हमारा मोनेटाइजेशन डिसेबल था, बट अभी Woocommerce का ऑप्शन आ गया, राइट। Woocommerce ऑप्शन में जाएंगे और इसे सेलेक्ट कर लेंगे। अब आप देखेंगे कि हमारा रेवेन्यू शेयरिंग जो है स्टार्ट हो चुका है। अगर कोई इंस्ट्रक्टर कोर्स बेचता है तो उसको अस्सी परसेंट उसके प्राइस से जाएगा, ट्वेंटी परसेंट एडमिन को मिलेगा और फिर हम इसे सेव कर देंगे, राइट। सेव करने के बाद हम आ जाएंगे अपने Woocommerce पर, होम पर जाएंगे। अब हम आ जाएंगे सेटिंग पे। होम पे जाने के बाद हम सारे ऑप्शन को हमने हटा दिया। अब आ जाएंगे हम सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद आप देखेंगे Woocommerce में बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन ऐड करना है। अगर आप कोर्स सेल कर रहे हैं, सेलिंग कोर्स लोकेशन आपको सेलेक्ट करना है, राइट। तो यहाँ पे हम sell to specific country select करते हैं और उस कंट्री का नाम हमारा इंडिया है तो इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आप इंटरनेशनल सेल कर रहे हैं तो आप यहाँ पे sell to all country select करेंगे, right. No default geo location, enable taxes कर देंगे ताकि अगर टैक्स कैलकुलेट करना है, इंडियन रुपीज़ करेंसी है, करेंसी पोजीशन यहाँ पे दिखेगा, ये सारी चीज़ें राइट। हम करने के बाद इसे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे और देन आ जाएंगे यहाँ पे पेमेंट में। पेमेंट में आने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन तरह के पेमेंट ऑप्शन दिख रहे हैं, बट अभी हम ऐड करते हैं पेमेंट गेटवे क्योंकि वहाँ से ही हमें पेमेंट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे Stripe है, राइट, तो Stripe हम जाएंगे अपने पहले प्लगइन पे। प्लगइन पे जाने के बाद ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Stripe हम सर्च करेंगे, राइट। आप देखेंगे Stripe payment gateway Woocommerce के लिए। इसी तरह Woocommerce के लिए आप अलग-अलग किसी भी तरीके का पेमेंट गेटवे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका हो गया पेपल हो गया या फिर रेजर पे हो गया, कोई भी सारे प्लगइन्स अवेलेबल हैं इसके लिए। तो यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो अब आप देखेंगे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ चुका है। हमने Stripe जैसे इंस्टॉल किया तो यहाँ पे Stripe दिखने लगा। जो भी इंस्टॉल करेंगे सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखने लगेंगे। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्रिएट और कनेक्ट अकाउंट पे क्लिक करूँगा। अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही आसान है। आप यहाँ पे जाके जो है अपने ईमेल आईडी से अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और ये एक पेमेंट गेटवे सिस्टम है जो कि हर जगह पे काम करता है। और लाइक आप यहाँ पे गूगल पे का इस्तेमाल कर सकते हैं, एप्पल पे का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, या फिर आप चाहें Woocommerce पे एक साथ कई सारे पेमेंट गेटवे का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि रेजर पे या फिर पेपाल एज वेल। तो यहाँ पे क्रिएट और कनेक्ट अकाउंट पे क्लिक करेंगे क्योंकि मेरा अकाउंट है तो डायरेक्ट कनेक्ट के लिए आएगा, अकाउंट नहीं रहेगा तो यहाँ पे क्रिएट करने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट है और यहाँ पे हम जैसे ही कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा। काफ़ी इजी प्रोसेस है, आप केवल बटन क्लिक करके ही अपने पेमेंट गेटवे को अपने Woocommerce के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे आसान नहीं होता। आपको एपीआई की या फिर कोड लिखवाने पड़ते हैं कस्टम अपने पेमेंट गेटवे को कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस होगा क्योंकि ये इंटीग्रेशन का पार्ट है। तो यहाँ पे देखेंगे हमारा पेमेंट जो है सारा यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है और एडिट की यहाँ पे हम वेबहुक ऐड कर देंगे, तो जो यहाँ पे हमारा दिया है सिंपल इसे ही कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना होगा और ये हमारा वेबहुक ऐड हो जाएगा, राइट। इससे क्या हो जाता है, जो पेमेंट होता है उसमें कोई भी कन्फ्लिक्शन नहीं आता, इशू नहीं आते, तो ये बहुत ज़रूरी होता है, राइट। और देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी ऐड हो चुकी हैं। देन हम सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करने के बाद हमारा जो पेमेंट सिस्टम है वो रेडी हो चुका है, हम पेमेंट अब एक्सेप्ट कर सकते हैं। बट अब क्या होगा कि हमें अपने कोर्स को पेड करने के लिए हमें एक और काम करना होगा। तो जैसे कि हम जाते हैं अपने कोर्सेस में, कोर्सेस में जाने के बाद हम अपने कोर्सेस को एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद देखेंगे यहाँ पे पेड एंड फ्री का ऑप्शन आ गया है, यानी हम फ्री सेट कर सकते हैं। बट एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, अभी आप देखेंगे कि हमने प्राइस नहीं सेट किया अपने कोर्स का और यहाँ पे प्रोडक्ट का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है। तो इसके लिए सिंपल सा हम इसका टाइटल कॉपी करेंगे और देन हम चले जाएंगे अपने Woocommerce में। Woocommerce में जाने के बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे प्रोडक्ट का सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे जाने के बाद हमें ऐड न्यू प्रोडक्ट पे क्लिक करना है। प्रोडक्ट क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे टाइटल एंटर कर देना सेम प्रोडक्ट का। ये इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें जो है प्रोडक्ट सेलेक्ट करने में आसानी हो। और यहाँ पे एक ऑप्शन होगा फॉर ट्यूटर, ये सेलेक्ट करना ना भूलें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कोर्स का जो है प्राइस सेट करते हैं। तो जैसे कि मैं सेट करता हूँ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है, और सेल प्राइस सेट कर देता हूँ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है। और यहाँ पे नॉन कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे स्टैंडर्ड रेट हमने ऐड नहीं किया तो वो चाहे तो ऐड कर सकते हैं। और देन हम इसे पब्लिश कर देंगे। पब्लिश करने के बाद हम फिर से आ जाएंगे अपने LMS में, कोर्स सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद एडिट कोर्स करेंगे। एडिट कोर्स करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और देखेंगे हम प्रोडक्ट का ऑप्शन दिखने लगा। ये प्रोडक्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे पेड पे और देन अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद हम कोर्सेज को जाके फिर से चेक करेंगे, सॉरी कोर्स को जाके फिर से चेक करेंगे और देन देखेंगे ये कोर्स अब पेड हो गया है। यहाँ पे जो इसे खरीदेगा वही यूज कर सकता है। तो इस तरह से आप पेड कोर्सेज क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी इशू आ रहा है तो स्क्रीन पे जो ईमेल आईडी दिख रही है या फ़ोन नंबर दिख रहा है उस पर कॉल करेंगे तो आपको कंप्लीट फ्री सेटअप मिल जाएगा, कैसे LMS साइट सेट करते हैं एक ट्रेडिंग वेबसाइट के लिए। तो ये कंप्लीट आप जो है एक फ्री वेबसाइट बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं आपको इस तरह से आप अपनी कंप्लीट फ्री LMS साइट को बना सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से हमने बनाया है अपना एक ट्रेडिंग का Course Website. आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे कोर्सेस हमने ऐड कर दिए हैं। इसको और कंप्लीट डिज़ाइन कर सकते हैं अपने हिसाब से जो भी ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देखेंगे पेड कोर्सेज भी हैं और यहाँ पे आप देखेंगे पेड कोर्स भी है और यहाँ पे आप देखेंगे फ्री कोर्स भी है।